नितिन बाबू, आप जरा बताइए सर, मैं नोएडा में रहता हूँ, नोएडा से दिल्ली डेली आता हूँ। मैं हमेशा देखता हूँ कि जो निजामुद्दीन ब्रिज है वो बहुत चौड़ा होता जा रहा है। वो आपका जो एक कमिटमेंट था कि दिल्ली से मेरठ 45 मिनट में पहुँच जाया जाएगा बाय रोड, ये बताइए कि हम अभी कितनी दूर हैं उस सपने को देखने में?
देखिए, दिल्ली से दासना ये पहला 10 किलोमीटर 14 लेन है और ये दुनिया का, देश का, दुनिया का नहीं, देश का पहला 14 लेन रोड है और जिसके दोनों बाजू में ढाई ढाई मीटर हमने साइकिल ट्रैक किया है और लगभग रोड पूरा हुआ है। 8 या 10 तारीख को प्रधानमंत्री के हाथ से उसका इनॉग्रेशन करने जा रहे हैं।
10 तारीख को, टेंथ ऑफ ये अभी, क्या बात है, हार्टिएस्ट सुन रहा है।
हाँ, यस, यस, यस।
आप में से कितने लोग हैं? How many of you actually have travelled on that stretch from Nizamuddin bridge all the way up to, uh, up to Meerut? Okay, quite a few. Okay, okay, okay.
तो ये, ये बाद में जो दासना के बाद ये जो ग्रीन हमारी अलाइनमेंट है मेरठ तक, उसका भी काम शुरू है।
So you have good news coming up for you then.
उसको बाकी 3 पैकेजेस है, उसको और एक आध साल लगेगा। और ये जो आज 3.5 घंटा लगता है मेरठ से दिल्ली आने के लिए, ये 45 मिनट में होगा। दूसरा इम्पोर्टेंट चीज़ है जो दिल्ली के लिए सबसे महत्वपूर्ण है कि अभी मुंबई पुणे एक्सप्रेस हाईवे की बात की, अब तो मैं भूल गया उसको, पर उससे भी काफ़ी बड़ा करीब 12,000 करोड़ रुपए हमने खर्चा किए। और जो सुप्रीम कोर्ट में केस गई थी, काफ़ी देर चला, कमेटी बनी थी भूरेलाल जी की वगैरह, वो हाईवे अब लोग ईस्टर्ली बाईपास हम पूरा कर रहे हैं, वो भी 8-10 तारीख को ही प्रधानमंत्री इनॉग्रेट करेंगे।
मैं तो वाकई अच्छे दिन आने लगे, ये तो जो अच्छे दिन का प्रॉमिस है देखिए यहीं पूरा हो रहा है।
ये हाँ, ये एक
हम्म?
<laughs> ये इसकी विशेषता ये है कि कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश, इन राज्यों में जाने के लिए दिल्ली के बीच में से जाना पड़ता था।
हम्म।
ये जो रिंग रोड दिल्ली की बन रही है, ट्रैफिक बाहर के बाहर जाएगा और उससे दिल्ली का 50% ट्रैफिक जाम और 50% पोल्यूशन इस रोड के कारण कम होगा, ऐसा अंदाज है। और ये दिल्ली के लिए आने वाले समय में हमारी सरकार की और प्रधानमंत्री की ये दोनों बहुत बड़ी भेंट होगी, जो दोनों का काम हम पूरा कर रहे हैं। और तीसरी बात, जो भी दिल्ली के लिए बहुत द्वारका एक्सप्रेस हाईवे 7,000 करोड़ का, उसको भी हम लोग 3 पैकेज हमने अवार्ड कर दिए हैं और हम लोग इसी 15-20 दिन में उसके कार्य का शुभारंभ कर देंगे। उससे भी ये जो होटल से आगे, मुझे दिल्ली की जागृति ज़्यादा मालूम नहीं है, पर ये द्वारका एक्सप्रेस हाईवे के कारण निश्चित रूप से यहाँ भी ट्रैफिक जाम काफ़ी कम होगा।
और ये जो आप मुंबई में सुना हमने कि आप एक फ्लोटिंग होटल बनाने वाले थे, वो फ्लोटिंग होटल को लेके आप बड़े विवाद में फंस गए, वो क्या हुआ सर? वो वो बन रहा है वो समुद्र के किनारे,
नहीं, कोई विवाद में नहीं है। हाँ, आ गया, वो जो फ्लोटिंग होटल है वो आ गया। और अभी उस
क्या तैरता हुआ होटल बनेगा, क्या बनेगा वो?
नहीं, वो जो जहाज पर होटल होगा और लोग जाकर वहाँ 3 स्टार 5 स्टार जैसा उसका यह होटल होगा। अभी आपको मैं
वो बेचारा कौन आम, आम आदमी कहाँ जाएगा सर उसमें, वो 3 स्टार 5 स्टार होटल में? प्रसून जोशी जी जाएँगे, यहाँ पे बैठे हैं, वो जाएँगे देखिए अपने मित्रों के साथ।
नहीं, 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 इतना मैं अभी मैं आपको बताता हूँ। अभी मुंबई में 80 क्रूज आए और मैं और मुख्यमंत्री जी जब गए थे तो ये जो हॉल है ना, इससे दुगना बड़ा हॉल था, अट्ठाईस रेस्टोरेंट थे और करीब साढ़े तीन हजार रूम्स थी उसमें, नौ मंजिले की थी और एक पूरी सिटी थी वो, खेलने के ग्राउंड थे, स्विमिंग टैंक थे। और इसलिए ये जो होटल अभी पहला है ये निश्चित रूप से मुंबई के लिए आकर्षण का केंद्र बनेगा।
What about this Sagarmala road project जो आप बना रहे हैं सर, इस पे कितनी उन्नति हुई है अभी?
देखिए, सागरमाला प्रोजेक्ट टोटल 16 लाख करोड़ की इन्वेस्टमेंट हम लोग उस पर एक्सपेक्ट कर रहे थे। उसमें से 4 लाख करोड़ की जो इन्वेस्टमेंट है वो port road connectivity, port rail connectivity और उसके साथ साथ mechanisation and modernisation of port के लिए थी। हमारे 12 मेजर पोर्ट है और हम और 6 मेजर पोर्ट बनाना चाहते हैं, वो प्रोसेस में है। तो ये 12 पोर्ट में हम पोर्ट लेड डेवलपमेंट कर रहे हैं। तो ये जो पहले 4 लाख करोड़ की इन्वेस्टमेंट हमने कही थी, उसके आज दो लाख अस्सी हजार करोड़ के ऑर्डर हमने दे दिए। और उसके साथ साथ ये जो पोर्ट लेड डेवलपमेंट है उसमें इकोनॉमिक जोन्स है, कोस्टल डेवलपमेंट जोन्स है, पेट्रोलियम क्लस्टर्स है, इसमें फर्नीचर क्लस्टर्स है, केमिकल क्लस्टर्स है और जेएनपीटी जो मुंबई में है उसमें इकोनॉमिक सेक्टर जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन है उसमें अभी हमने लैंड दे दी है। एक कंपनी ने तो मुझे लेटर देकर अश्योर किया है कि दो साल के अंदर 6000 करोड़ की इन्वेस्टमेंट करेंगे और चालीस हजार लोगों को रोजगार देंगे। तो केवल जेएनपीटी में सवा लाख रोजगार मिलेंगे। हम कांडला में स्मार्ट सिटी का इनॉग्रेशन कर रहे हैं। कांडला को भी हम लोग काफी बड़े प्रमाण पर पोर्ट लेड डेवलपमेंट में प्रोजेक्ट ले रहे हैं। ऐसे सभी टूटीकोरिन है, काफी डेवलपमेंट हुआ और काफी काम शुरू है।
But sir.